रिलायंस इंडस्ट्रीज आज निफ्टी का टॉप गेनर बना हुआ है और रिलायंस इंडस्ट्रीज की बात करें तो गोल्डमैन सैक्स का आज एक बड़ा रिपोर्ट रिलायंस इंडस्ट्रीज पे आया है। कंपनी के शेयरों में गोल्डमैन सैक्स को ज़्यादा तेज़ी लगती है और इनका लक्ष्य रिलायंस के काउंटर पे है तीन हज़ार चार सौ रुपये। गोल्डमैन सैक्स को लगता है कि यहाँ से रिटर्न ऑन कैश, क्योंकि बहुत सारा केपेक्स कंपनी का कंप्लीट हो चुका है, बड़े प्रोजेक्ट्स कंप्लीट हो चुके हैं, यहाँ से 12 परसेंट रिटर्न ऑन कैश शायद रिलायंस इंडस्ट्रीज को मिलता हुआ दिखाई पड़े एफ वाई ट्वेंटी फाइव में। एबिटा सी ए जी आर ग्रोथ यानी कंपाउंडेड ग्रोथ जो है आने वाले वित्त वर्षों में लगभग 17 परसेंट तक ग्रोथ देखने को मिल सकती है रिलायंस के एबिटा में, जहां आपको अच्छी ग्रोथ दिख रही है कंसेंसस के मुकाबले। रिलायंस इंडस्ट्रीज ने लगभग 125 बिलियन डॉलर्स का केपेक्स यानी बड़ा प्रोजेक्ट जो इन्होंने पेटकेम और टेलीकॉम में किया है, इसके रिटर्न्स अब दिखना शुरू हो जाएंगे, ऐसा गोल्डमैन सैक्स का मानना है। खास करके रिटेल और टेलीकॉम हायर एबिटा कंट्रीब्यूशन करेंगे, जिसके कारण रिटर्न रेशियोज आपको अच्छे बेहतर होते हुए दिखाई पड़ेंगे। और आगे जाके अगर रिटेल में सेम स्टोर सेल्स ग्रोथ ज्यादा रहा, टेलीकॉम में ज्यादा आपको टैरिफ हाइक आती हुई नजर पड़ी, तो एबिटा में कंट्रीब्यूशन और बढ़ेगा, जिसके कारण रिलायंस इंडस्ट्रीज में गोल्डमैन सैक्स काफी बुलिश दिखाई पड़ रहा है।
हम्म तो एक बढ़िया।